हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक breakfast की रेसिपी लेकर आए हैं। ये जो रेसिपी है बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है। नॉर्मली सभी घरों में चावल बच जाते हैं, आज हम इसे बचे हुए चावल से बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप राइस लिए हैं। ये मेरे पास रात के बने हुए चावल हैं, बच गए हैं, तो इन्हें हमने इसको रीयूज़ करना है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। एक हमने ग्राइंडर लिया है, इसके अंदर हम चावल को डाल लेते हैं। चावल किसी भी क्वालिटी के हों वो चलेंगे। बस अच्छी तरह आपने इसे इसके अंदर डालकर ग्राइंड कर लेना है। इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ा सा दही। मैंने आधा कप दही का यूज़ किया है। दो कप चावल के अंदर आधा कप दही डालेंगे। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। आधा कप पानी डालेंगे। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह ग्राइंड कर लेते हैं। लीजिए, हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसका जो पेस्ट बना है काफ़ी थिक बना है। इतना ही थिक हमें चाहिए, इससे पतला नहीं होना चाहिए। यहाँ पे हम आधा कप सूजी का डाल देते हैं। सूजी हम बाइंडिंग के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ पे एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। अब इसके अंदर डाल देते हैं आधी कटी हुई शिमला मिर्च। और अब इसके अंदर डालेंगे हम अदरक और हरी मिर्च कटी हुई। अब हमने इसके अंदर कटा हुआ धनिया डालना है। धनिया को आपने वॉश करके अच्छी तरह काट के डालना है। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी हींग। दो चुटकी भर मैंने इसके अंदर हींग डाली है। अब हम इसके अंदर डालेंगे जीरा। आधा चम्मच जीरे का यूज़ कर लेते हैं। जीरे का पाउडर बनाकर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे साबुत डाला है। नमक डालेंगे। नमक आधा चम्मच डाला है मैंने, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। यहाँ पे हम डालेंगे इसके अंदर थोड़ा सा धनिया पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर का डाला है। और यहाँ पे अब काली मिर्च डाल लेते हैं। वन फोर्थ टी स्पून आपने इसके अंदर काली मिर्च डाल लेनी है। अब सभी सामान को आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और अच्छा सा इसका बैटर बना लेना है। अगर आपको ये थोड़ा थिक लग रहा है इस टाइम तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। मैंने सूजी डाली है इसलिए ये थोड़ा सा थिक हो गया है। पानी डालने के बाद अब इसे मिक्स करके हम रख देंगे रेस्ट पे दस मिनट के लिए, ताकि सूजी अच्छी तरह फूल जाए। उसके बाद हम इसका breakfast बनाएंगे। तो लीजिए, बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे रेस्ट के लिए रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। अब दस मिनट के बाद हमारा बैटर अच्छी तरह फूल गया है और यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे दो चुटकी भर खाने वाला सोडा। वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसके अंदर डाला है और मिक्स कर लिया है। अब बैटर हमारा अच्छी तरह रेडी है, अच्छी तरह फूल गया है। अब हम एक अप्पे पैन लेंगे या फिर नॉर्मल आप पैन भी ले सकते हैं। मैंने अप्पे पैन लिया है, इसके अंदर ऑयल लगा दिया है, ग्रीस कर लिया है इसको, और इसके अंदर मैं थोड़े से तेल डाल रही हूँ, यानी कि सेसमे सीड्स। थोड़े से तेल डाल के इसके बाद हम इसके अंदर बैटर डालेंगे और बहुत ही tasty इसके अप्पे बनते हैं। अगर आपके पास अप्पे पैन नहीं है, आप नॉर्मल पैन लीजिए, उसके अंदर छोटे-छोटे पैन केक जैसे बना लीजिए तो वो भी बहुत बढ़िया बनते हैं। तो अभी हम सारी कैविटी को फुल कर देंगे।
और ये काफ़ी अंदर से सॉफ्ट होते हैं, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। बचे हुए चावल का बहुत ही बेस्ट यूज़ है ये। जो इसमें अंदर आपने मटेरियल डालना है वो आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा डालना है, मतलब इसको पूरा फिल नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा ऊपर तक फिल करोगे तो ये फूल जाते हैं और बाहर की तरफ आ जाते हैं। तो देखिए दो मिनट पकाने के बाद अब हम इसे टर्न करेंगे। ये देखिए इजीली ये टर्न हो जाते हैं। इस तरह हमने इसको टर्न करना है। ऑयल का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, बहुत ही हेल्दी breakfast है। सभी को हम टर्न कर देंगे एक बार, उसके बाद दूसरी साइड से भी दो मिनट पकने देंगे। उसके बाद ये हमारा breakfast रेडी हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा ऑयल लगाना तो आप इसके टर्न करने से पहले हल्का सा ऑयल लगाइए, फिर इसे टर्न कर दीजिए। ये नीचे से आपके बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। मुझे ऑयल थोड़ा सा कम पसंद है, इसलिए मैं ऑयल नहीं लगा रही हूँ ज़्यादा इसके अंदर। तो ये देखिए मैंने इनको सभी को टर्न कर दिया है। अब हम इसे दोबारा से ढक देंगे। ढकने के बाद दो मिनट फिर पकाएंगे, उसके बाद ये रेडी है। दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए हमारे अप्पे काफ़ी अच्छे परफेक्ट बने हैं। दोनों साइड से बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे प्लेट के अंदर और सेकंड लॉट को भी हम इसी तरह बना लेंगे। सेम वही स्टेप फॉलो करते हुए मैंने दो से तीन लॉट बनाए हैं। इसी तरह आप भी रेडी कर लीजिए, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। ये जो breakfast है आपके घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, इतनी तो मेरी गारंटी है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। तो लीजिए ये अप्पे हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया हैं, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हैं और बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि हमने इसे कम ऑयल में बनाया है, सिर्फ दो चम्मच ऑयल में हमने इसे बनाकर रेडी कर लिया है। आप इसे एक बार ट्राई करेंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और हेल्दी भी है, tasty भी है और बचे हुए चावल का यूज़ भी हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं। अगर आपको कोई और भी रेसिपी चाहिए होती है, कोई फ्राइंग की, कोई स्नैक की रेसिपी चाहिए है या कोई बेकिंग के अकॉर्डिंग रेसिपी चाहिए है, कोई केक की रेसिपी, तो आप हमें मैसेज कीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। एक पीस मैं आपको तोड़कर भी इसका दिखा देती हूँ। तो देखिए एक पीस उठाते हैं, यहाँ पे इसको मैं तोड़कर दिखाऊंगी, आपको इसका टेक्सचर पता चलेगा। अंदर से देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब हैं। लीजिए एक बाइट आपके लिए है, सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.